नवश्कार दोस्तों सेरादे मित्रो अगर आपका नौ नंबर है अर्थात नौ मूलांख है तो आपके लिए वीडियो खास होने वाला है जीवन में घर की बड़ी चरूरत होती है हर आदमी के पास अपनी एक छत होनी चाहिए जिसके नीचे उसके परिवार के सपने बुने जाते है उसके मन में एक्षा होती है कि हमारा घर एक ऐसा मंदिर हो जिसमें हमारी सभी इक्षाएं पूरी हो इसी चीज को दृष्टी में ध्यान रखते हुए अंकजोतिस के अनुसार आपके लिए कौन सा नंबर सूट करेगा इसकी चर्चा हम वीडियो में करने वाले है सबसे पहले नौ नंबर किनका होता है जो किसी भी महिने की 9, 18 और 27 तारिक को पैदा होते हैं उन सभी लोगों का 9 नंबर होता है इसका स्वामी मंगल होता है मंगल को भूमी, पावर और ताकत का कारक मना आता है मैंने बहुत बार देखा है नौ नंबर के घर के आसवास इनरजी से जुड़ा हुआ कारी होता है नहीं कुछ होगा तो जनरेटर की ही आवाज चलती हुई इनके घर कानों में आती रहती है वहीं पर विल्डिंग मसीन या तमाव ऐसी चीज़ें चलती हैं जिससे आग निकले भट्ठी की चीज़ें घर के आसवास देखी जाती है नौ नंबर वाले जो अपने लिए घर का चैन करते हैं तो उनको चहिए कि अपना नंबर ले नहीं तो उनके लिए सबसे अच्छा होगा एक नंबर अर्थात सूरी का नंबर सुर्य को मंगल का परमित्र माना जाता है और कहा जाता है कि नौ नंबर वालों को पूर्व का मकान या एक नंबर का मकान ज़्यादा सुभ होता है अगर सेकेंड आप्सन की बात करें तो इनके लिए तीन नंबर का मकान भी अच्छा होगा थार्ड नंबर की बात करें इनके लिए दो नंबर भी ठीक होगा लेकिन कुछ ऐसे नंबर है जिनका चैन इनको बिल्कुल नहीं करना चाहिए जैसे कैसे आठ नंबर, साथ नंबर, पाँच नंबर इन तीन नंबरों का बिल्कुल चैन नहीं करना चाहिए छे नंबर में धन और सोहरत तो बहुत आएगी लेकिन परिवार में बच्चों के संसकार पर थोड़ा सा निगेटिव इंपैक्ट देखा जाएगा इविन कई बार आपके भी संसकारों पर इसका प्रभाव पढ़ सकता है तो आपको कोशिस करके छे नंबर भी अवाइट करना चाहिए रही बात सबसे अच्छे की तो आपको एक, तीन और दू का ही चैन करना चाहिए उसके बाद सबसे अंत में आपका नंबर है नो आप खुद अपने लिए प्रियूप कर सकते हैं तो मित्रो इस वीडियो में हमने नो गुलांग के लिए बताया कि कौन सा नंबर आपके लिए सुभ और अच्छा होगा अगर आप वीडियो को पसंद करते हैं आपको लगता है कि वीडियो अच्छी है तो दूसरों को जरूर सेयर करिए और हाँ अपने कमेंट्स जरूर छोड़ा करिए आपके कमेंट्स हमारे लिए प्रेड़ा का कारक बनते हैं आपको अपने लिए नंबर जानना है या कुल्ली दिखानी है बास्तु के बारे में जानना है दिये नमबर पर कॉल करके आप हमारे पास फोन कर सकते हैं और हमसे सीधे वारता कर सकते हैं रवश्कार सिरादे